दोस्तों हम अपने पाइट एक में रिखाओं की गिंती पाइट दो में विकरणों की गिंती लाइन की काउंट करवा दिये और अगला जो हमारा ये पाइट तीसरा है ये क्यू एंड क्यू वाइड या बॉक्स घन घनाब और बाक्सों की गिंती पर आधा रहे थे इस प्रकार के प्रसना आपको फिगर काउंटिंग के अधिक कांस्ता एससे रेलवे बैंक या अन्य राजिस्तरी परिक्षाओं में आपको एक दो आकरतियों से सम्मंदित प्रसनिय दिमैत या रिजनेंग आना है तो ये आही जाते हैं दोस्तो हमने प्रयास किया है आपको कि जितने प्रकार की वी काउंटिंग से सम्मंदित ट्रिक्स होती हैं आपको सब प्रकार की इसमें बताएंगे तो आईए अब हम सुरुवात करते हैं घन घनाव और वाक्सों की गिंती जैसे दोस्तो ये प्रस्ण क्रमांग एक है इसमें लिखा है उप्रोक ताकरती में कितने घनाव हैं इस प्रकार की प्रस्ण लिखे रहती हैं कितने वाक्स हैं एक ही वात होती है तो इसको गिनने का एक तरीक है जैसे आपको पता है कि घनाव में छे सतें कुल होती है तो आ गिंती लिखती, फिर ये अंतिम संक्या कितनी आई, जैसे निकल के चार आई, अब आपको क्या करना है, लंब बद, ये लंब बद, उर्धु आदर, ठीक है, पर्पेंडिकुलर में, यहां फिर गिंती लिखना है, कहीं से भी चालू कर सकते, आप यहीं से जहां खातम हुआ ह दिख रहे हैं, इसमें घनों की संक्या कितनी है, घनामों की आठ, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से यह प्रस्नदू है, इसमें किसी भी सतह पे, सभी सतों पे समान संक्या होगी, आप देख लेना, जैसे इसमें किसी सतह पे हम काउंटिंग करते हैं, जैसे एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और यहाँ, नो, अब यह नो आ गए, और फिर हमने आपको क्या बताया था, कि लंबबत, किसी भी सतह से, लंबबत, एक, दू, तीन, लंबबत किंती डालें, यहाँ लास्ट में तीन लिखा, यहाँ लास्ट में नो लिखा है, नो का तीन में मल सी ही ट्रेक, आपको यदि इस परकार के घने घना आप बने आ रहे हैं, क्यूब क्यूब आइट, तो आपको इसी परकार से गिल लेना है, एक सतह पे पूरी आपको काउंट करना है, गिंती डालना है, एक, तू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ब मतलब क्या हुआ, कि इस डाइगराम में 64 घनिया घनाप है, ठीक है दोस्तू, यदि इस परकार के घनिया घनाप आपको बने मिलते हैं, तो वही पूर्ण घन संक्या है, आठ है, सत्ता इसे 64 है, 125 है, ठीक है, 616 है, ए, स्वरी, 216 है, ठीक है, या इस परकार से, 216 है, 636 चक इसी में टाइब टू, यदि आपको बाक्स की उपर बाक्स, बाक्स की उपर बाक्स या जैसे हम सुरू करें, यहा नीचे एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, इस परकार के यदि आपको प्रसनाते हैं, तो इनको भी काउंट करने की चार लिख ले रहे, एक, दो, तीन, यहां तीन, फिर एक, दो, यहां दो, उस सब से उपर है, एक, अब आपको क्या करना है, इन सब के बर्ग करके जो बर्गों के मान आएंगे, उनको हमें जोड़ देना है, जैसे एक का बर्ग, एक ही मिलेगा, दो का बर्ग, चार मिलेग चार का वर्ग, यहाँ 16 मिलेगा और पांच का वर्ग कितना मिलेगा 25, अब जब हम इनको काउंट करते हैं, इनको अब हम जोडते हैं तो एक और चार पांच पांच और नो, चवदा चवदा और सोला तीस, तीस और पच्चीस पच्पन, टीस और पच्चीस कितना हुआ यहाँ, पच्पन 55, कितना हुआ, पच्पन यह हमारा आंसर हुआ इसका मतलब इस आकरती में दी गई आकरती में, पच्पन बाक्स या पच्पन डिब्बेस में हैं ठीके, यदि इस परकार के घनिया घनाब या बाक्स आपको काउंट करने के लिए आते हैं इसकी ट्रेक बिल्कुल यही है बस आपको देख लेना है कि उसके बाद जितने से भी सुरू होते हैं, एक एक कम होते हैं उपर बढ़ते जाते, आप जितनी उनकी संख्या उनको लखें, उनकी बर्ग करें उनकी स्क्वेर के मान जुआ है, उनको आप जूड़ दें ठीक है? अब देखते हैं प्रस्न किर्मांग पांच अब प्रस्न किर्मांग का पांच में हम देखें तो देखो तीन, इसमें भी वही कह रहा है इसको ने को, पकड़के नीचे की तरफ यदि हम इसको खीच दें, तो दोस्तों, यह हम उपर से इसको देखें चुकि यह 3D आकरतियां होती है, घनिया घनाव यह हमें पूरी कभी नहीं देखती घनिया घनाव यह 3D त्रविमी आकरतियां हैं जिनके आयतन नकाले जाते हैं, वो त्रविमी आकरतियां होती हैं इनको किसी भी सरे से देखा जाए, याद ही देखती है, याद ही देखती नहीं है और जिनके 6 तरफल नकाले जाते हैं, वो त्रविमी आकरतियां होती हैं इस टाइप से तो यहां हम देखें, यह हमें एक घन, दो घन, और तीन, यह तो हमें देखी रहे हैं, लेकिन दोस्तों, जो हमें देख नहीं रहे हैं, लेकिन पूरे-पूरे बने हैं, जब हम उपर सिनको visualize, इनको प्रसारित करके हम देखेंगे, तो तीन, चार, पाँच, और एक ये देख रहा छे तो इसका आंसर क्या होगा छे इसमें दोस्तों छे घनिया घनाब हैं कितने हैं छे घनिया घनाब इसमें हैं ठीक अब हम देखते हैं प्रस्ण क्रमांग छे को जब हम प्रस्ण क्रमांग छे को यही कितने घन है इसमें भी वही प्रस्ण पूँच रहे हैं तो हम यहा अंतर है, तो यहाँ आपको किवल उपर कितने देख रहा है हूँ, वो काउंट करना है, उपर से आप देख रहा हो, तो जितने देख रहा हूँ, वो ही काउंट करना है, जैसे गिंती डाल दूँ, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और नो, कितना लास्ट में कितना आया, स उसके उपर एक देख रहा है, बड़ी सिंपल सी ट्रेक है, यहां भी बिल्कुल वैसे जैसे अभी अपन ने बाक्स की काउंटिंग करी थी, उसी परकार से, यहां एक दू तीन देख रहा है, यहां तीन लिखो, यहां एक और एक दो देख रहा है, यहां दो लिखो और यहां हमेशा करना है जैसे यहां नीचे तीन लिखें तो यह तीन यहां सब जगा गुणा लगाना यह गुणा लगा लो पहले से नीचे से गिंती चालो कर दो यहां तीन है दो के सामने दो यह फसेंगे और एक कहा जाएगा नीचे अब आपको क्या करना है इनकी, ये गुणन फल निकाल दू, एक तिया, तीन, दो दूनी, चार, और तीन एकम, तीन, और जो इनका गुणन फल आया है, इस गुणन फल को आपको जूड़ देना है, तीन और चार साथ, साथ और तीन, दस, ये हमारा आंसर होगा, इसका मतलब, इसमे जो भी है Q या Q8 घणिया घणाव सब की एक ही तरीका है बस तोड़ा भुजाओ का अन्तरुन में रहता है इसमें दस घणिया घणाव है यह हूगया दोस्तो इसी मैं हमने यह भी डाल दिया है बरतों की गिंती सर्किल को कैसे गिना जाता है तो सरकल को गिनने के अपने अपने तरीके हो सकते हैं बैसे यदि एक के बाद एक के बाद एक इस प्रकार की यदि गिनने हैं तो कुछ नहीं हम एक ब्रत पे एक सरकल पे गिनती डालते जाते एक दो तीन इसमें हमने डाल रखी है देख रहा है आप तो ये हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच दिख रहे हैं तो इसका मतलब क्या होगा कि इसमें ब्रतों की संख्या पाँच होगी दूसरे प्रकार के ऐसे ये फसे हुए यदि ब्रत आ जाएं तो इसमें हमें फिर क्या ध्यान रखना है कि परीधी पे हमें काउंटिंग परीधी पे काउंटिंग हमें नहीं करना है फिर हमें क्या करना है कि इनकी हमें ध्यान रखना है हर ब्रत के, प्रत्येक ब्रत के केंद्र में प्रत्य एक ब्रत के केंदर में बढ़ती हुए करम से प्रत्य एक ब्रत के केंदर में आपको Asending Order में बढ़ती हुए करम में ये गिंती आपको लिखते जाना है ठीक है और ये ध्यान रखना है बढ़ती करम में आपको एक नजर ये देखना है कि किसी भी ब्रत में केंदर, ब्रत का सेंटर, किसी भी ब्रत का केंदर ऐसा तो नहीं रहे गया, जो खाली हो, हमने उसमें गिंती नहीं लिखी हो, इस प्रस्ट में हम देख रहे हैं, हमने सभी हिस्तों में हमने इसमें काउंट कर लिया है, इसमें गिंती लिख दी है, तो ला तो दोस्तो हमने अपने part 1 में आपको रेखाओं की गिंती, part 2 में diagonal विकरणों की गिंती और part 3 में हमने आपको घन और घनामों की गिंती बताई, यदि आपको इसी प्रकार के हमसे अन्य वीडियो चाहिए है, तो दोस्तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, और दोस्तो हमारे यूटूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि सबसे पहले आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, अगला वीडियो जो हमारा होगा, वह भी figure counting से ही relative होगा, 7-8 या 10 टाइप की figure counting हम आपको बताने वाले हैं, तब तक के लिए दोस् तो जय हिन, जय भारत